गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और पढ़ाई भी ठीक ठाक से चल रही है। आज मैं आप लोगों के समक्ष दो प्रश्नों के उत्तर लेके आई हूँ। दो प्रश्न है, एक भोजन के विषय में और वस्त्र के विषय में। जीवन के आधारभूत तीन तत्व होते हैं, भोजन, वस्त्र और आवास। लेकिन हम आज पढ़ेंगे भोजन और वस्त्र के विषय में। आवास के विषय में भी हम लोग को पढ़ना है गृह प्रबंध में, लेकिन आज मैं आप लोगों से चर्चा करूंगी भोजन और वस्त्र के विषय में। भोजन का हमारे जीवन में बहुत ही अधिक महत्व होता है। प्रश्न आते हैं कभी-कभी कि भोजन का हमारे जीवन में क्या महत्व है। तो भोजन जब हम पकाते हैं, खाते हैं और उसका हमारे शरीर पे प्रतिक्रिया होता है, जो हम भोजन करते हैं उसकी प्रतिक्रियाएं विभिन्न रूपों में हमारे शरीर में उभर के आती है। अगर हम अच्छा से भोजन पकाएंगे और खाएंगे तो हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। विभिन्न पोषक तत्वों से भरपूर अगर हम भोजन करते हैं तो हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। अगर उसमें कुछ त्रुटि रह जाती है तो हमारा शरीर अस्वस्थ हो जाता है और हम कमज़ोर दिखने लगते हैं। तो चलिए आज हम चर्चा करते हैं कि भोजन का हमारे जीवन में क्या महत्व है। भोजन मनुष्य की मूलभूत आवश्यकता होती है। भोजन को हम इस रूप में भी परिभाषित कर सकते हैं कि ये वे सभी पदार्थ जो शरीर को पोषण देते हैं, भूख मिटाते हैं, संतोष देते हैं तथा शरीर के बल को पुनः जीवित करते हैं, भोजन कहलाते हैं। मतलब भोजन करने से हमें तृप्ति भी मिलती है, शरीर भी स्वस्थ रहता है और हमारा जो पोषक तत्व हैं वो हमारे शरीर में जाते हैं। भोजन के बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। मतलब जैसे व्रत उपवास हम लोग रखते हैं तो भोजन थोड़ा छोड़ते हैं कुछ दिन तक, लेकिन इसके बिना हमारा जीवन जो है वो मतलब नहीं चल सकता है। जीवन में भोजन के महत्व के निम्नलिखित तरह के से निम्नांकित किया गया है। जैसे है भोजन का शारीरिक महत्व। भोजन में जो विभिन्न पोषक तत्व हैं, हमें बहुत तरह की पोषक तत्वों से हमारे शरीर में ऊर्जा मिलती है। हमारा शरीर के आंतरिक और बाह्य क्रियाएं जैसे श्वसन है, परिसंचरण तंत्र है, पाचन है, उसका अवशोषण होता है, साथ ही खेलना, कूदना, चलना आदि ये सब हम भोजन के ही वजह से कर पाते हैं। भोजन शरीर का निर्माण कार्य भी करता है, वृद्धि तथा विकास भी भोजन के द्वारा ही होता है। में विभिन्न तंतुएं जो हमारे निर्मित होते हैं वो भोजन पे ही आधारित होते हैं।
भोजन शरीर को विभिन्न रोगों से संरक्षण भी प्रदान करता है। अगर हम पौष्टिक भोजन करेंगे तो विभिन्न तरह की जो बीमारियाँ होती हैं वो नहीं होगी, हमें संरक्षण मिलता है उससे। भोजन शारीरिक क्रियाओं का संचालन, नियंत्रण और नियमन करता है। शारीरिक क्रियाएँ हमारे भी भोजन पे ही आधारित हैं। जिस तरह का भोजन करेंगे उस तरह से हमारा शरीर रहेगा और मन भी रहेगा। ये हमारा भोजन में शारीरिक महत्व का उदाहरण हो गया। अब हम मनोवैज्ञानिक महत्व को देखते हैं। भोजन व्यक्ति की भावनात्मक आवश्यकताओं को पूरा करता है। अब एक कहावत भी है कि जैसे खाओगे अन्न वैसा रहेगा मन। तो भोजन हमारी जो भावनात्मक आवश्यकताएँ हैं उसकी पूर्ति करता है, उसकी क्रियाओं को भी नियंत्रित रखता है। अगर कोई किसी को भोजन नहीं मिल रहा है तो वो थोड़ा सा अपोषक तत्व नहीं मिलता है तो चिड़चिड़ा सा होता है, उसके शरीर में विभिन्न प्रकार की क्रियाएँ परिलक्षित होती रहती हैं। एकाकी व्यक्ति भोजन से संगति का संतोष लेते हैं। अकेला मनुष्य जब रहता है तो वो विभिन्न प्रकार के भोजनों को ले लेके खा खा के वो संतुष्ट होता है, लेकिन ऐसी इसकी प्रतिक्रिया क्या होती है हमारे शरीर पे कि वो थोड़ा सा मोटा हो जाता है, शरीर फैलता फैलना शुरू हो जाता है। तो भोजन पे नियंत्रण भी रखना ज़रूरी है। ये नहीं कि खाते जा रहे हैं खाते जा रहे हैं और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं, सिर्फ प्रोटीन खा रहे हैं, तो वो भी परिलक्षित होता है, विभिन्न प्रकार की बीमारियां हमारे शरीर में होना शुरू हो जाती हैं। ये मनोवैज्ञानिक जो महत्व है भोजन का, बहुत ही आवश्यक ये तत्व है। माता बच्चों को बहुत दुलार में भोजन परोसती हैं और खिलाती रहती हैं कि और खा लो और खा लो, इतना तुमने तो कम खाया, ये खाया, तो वो अपनी संतुष्टि के लिए खिलाती हैं और बच्चे भी अपनी संतुष्टि के लिए खा लेते हैं कि हाँ चलो माँ को बुरा ना लगे, हम इतना खा लेते हैं, लेकिन उसकी प्रतिक्रिया हमारे शरीर पे दिखती है। तो माता द्वारा परोसे गए भोजन से प्रेम और वात्सल्य तो झलकता ही है, आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, लेकिन वो है कि एक सीमित मात्रा में होनी चाहिए। जब इंसान अगर दुखी होता है तो या तो खूब खाता है या तो फिर भोजन छोड़ देता है। तो ये सारे मनोवैज्ञानिक जो कारण हैं वो भी भोजन के से प्रतिक्रिया करते हैं। अब सामाजिक महत्व भी भोजन का है। सामाजिक और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में आयोजित भोजन से लोग एक दूसरे के समीप आते हैं। ये शुरू से चला आ रहा है कि जब हम कोई भी आयोजन करते हैं, सुख का हो दुख का हो, तो ऐसे में समाज में हम लोग एकत्रित होते हैं एक जगह, लोगों को एक दूसरे को बुलाते हैं, उसमें भी भोजन का महत्व है, भोजन करवाते हैं।
तो ऐसे में लोग आते हैं तो वातावरण भी अच्छा लगता है, लोग एक दूसरे से मिलते हैं, खुश होते हैं, भोजन करते हैं। तो ऐसे में तरह तरह के भोजन बनवा के हम लोग अपने सामर्थ्य के अनुसार भोजन खिलाते हैं लोगों को। भोजन का आर्थिक स्तर को भी दर्शाता है, जिसके पास जितना पैसा है उस हिसाब से वो भोजन एक दूसरे को खिलाते हैं, अपनी आर्थिक स्थिति को भी प्रदर्शित करते हैं। तो अतिथियों का स्वागत भी हम भोजन से ही करते हैं। कोई आता है तो सबसे पहले उसे हम पानी, चाय चाय के साथ नाश्ता परोसते हैं, फिर भोजन के लिए भी आमंत्रित करते हैं, भोजन भी करवाते हैं, तरह तरह के व्यंजन उसमें परोसे जाते हैं। भोजन द्वारा सांस्कृतिक भिन्नता भी दूर होती है। विभिन्न परिवेश के लोग, विभिन्न परिवेश के लोग जो होते हैं वो विभिन्न तरह के अपने भोजन करते हैं। पहाड़ी लोग अपने हिसाब से खाते हैं, जो समतल पर रहते हैं वो अपने हिसाब से खाते हैं, जो ठंड प्रदेश में रहते हैं वो अपने हिसाब से भोजन बनाते हैं, जो गर्म प्रदेश में रहते हैं वो अपने हिसाब से खाते हैं। तो जब समाज में हम लोग एक दूसरे के साथ एकत्रित होते हैं तो एक दूसरों के भोजन का भी आदान प्रदान होता है। हम लोग उनके परिवेश के भोजन को हम जानते हैं, उनके परिवेश के हिसाब से हम भोजन करते हैं। तो ये हमारा हो गया भोजन का हमारे जीवन में कौन कौन से महत्व हैं और किस तरह से महत्व परिलक्षित होते हैं। अब हम इस पे विचार करेंगे कि जो भोजन हम खाते हैं उसको पकाने का भी तरीका होता है, परोसने का तरीका होता है और खाने का भी तरीका होता है। तो भोजन सबसे पहले तो भोजन जब हम पकाते हैं तो सबसे पहले उसकी स्वच्छता बहुत ही आवश्यक होती है। कोई भी सामान हम बाज़ार से लाते हैं या कहीं लेके आते हैं पकाने के लिए तो सबसे पहले उसको स्वच्छ रखेंगे। जब कृषि से सामान आता है मार्केट में, बाज़ार में आता है तो उसको बहुत तरह से उसकी स्वच्छता की जाती है। उसमें चुनना, बिनना ये सब करके ही आता है बाज़ार में, लेकिन फिर भी उसमें कुछ कमियाँ रह जाती हैं तो जिसे हम घर पे आने के बाद उसको हम स्वच्छ करते हैं। वो एक स्वच्छता अलग है। जैसे हम सब्ज़ी लेके आए तो उसको धोना, उसके बाद काटना, बहुत लोग धो के काटते हैं, कुछ लोग काट के धोते हैं। तो काट के धोने से जो हमारे जो पोषक तत्व हैं उसमें विटामिन्स वगैरह हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो रसोई घर में सबसे पहला काम होता है कि भोजन को स्वच्छता से पकाया जाए। पहले हाथों को धो लें, हमारे नाखून भी बड़े नहीं होने चाहिए, वस्त्र साफ़ सुथरे होने चाहिए, जो किचन है हमारा रसोई घर है वो भी साफ़ सुथरा हो, विसंक्रमित हो, जिससे संक्रमण ना फैले। भोजन के ऊपर खांसना, छींकना, ये सारी चीज़ें भी ध्यान रखा जाता है। पकाने के पहले भोज्य पदार्थों को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए। अनाजों से कंकड़ पत्थर निकाल के सब्जियों को, फलों को काटने से पहले धो लेना चाहिए। पकाने में ऐसा बर्तन प्रयोग करना चाहिए जिससे धातु का भोजन पर प्रभाव ना हो। पके हुए भोजन को ढककर उचित तापमान पर संग्रह करके रखना चाहिए। अब पकाते समय जो धातु के बर्तन हैं, आजकल तो स्टील के बर्तन में ही पकाते हैं भोजन। पहले के ज़माने में मिट्टी के बर्तन में पकाए जाते थे, अभी फिर लेटेस्ट ये आ गया है, मिट्टी के बर्तन में पकाना शुरू कर दिया लोगों ने। उसमें तरह तरह के वो कुकर वगैरह भी आने लगे हैं, बर्तन आ रहे हैं, कढ़ाई आ रहे हैं। तो धातु का भोजन जैसे पीतल, तांबा, ये सब उपयुक्त किया जाता था। पीतल के बर्तन में पहले भोजन बनते थे, लेकिन अब थोड़ा सा वो सब बहुत कॉस्टली हो गया, महँगा हो गया, इसलिए वो सारे बर्तन अब घर में किचन में नहीं रहते हैं। स्टील के बर्तन ज़्यादातर उपयोग में लाए जाते हैं। तो जो भी बर्तन, जिस भी बर्तन में हम पकाएं भोजन, वो बर्तन साफ़ सुथरा होना चाहिए, विसंक्रमित होना चाहिए। जब भोजन पक के तैयार होता है, उसको संग्रह करने का भी जगह होता है, उसको अच्छी जगह से अच्छी जगह पे रखना चाहिए। भोजन परोसने समय भी स्वच्छता बरतनी चाहिए। भोजन स्वच्छ बर्तनों में और स्वच्छ जगह पर परोसा जाना चाहिए। जिसको भोजन के लिए आमंत्रित किया उसके ऐसे जगह पे, टेबल पे, कुर्सी पे या फिर नीचे पाटा पे ही बैठा के अगर खिलाना है तो वो सब स्वच्छ रहना चाहिए। भोजन करने से पहले हाथ पर धुला देना चाहिए, नाखून कटे होने चाहिए। भोजन करने के बाद भी हाथों को अच्छी तरह से धोना चाहिए और कुल्ला करके ही भोजन को करना चाहिए। परोसने वाला व्यक्ति जो है वो भी साफ़ सुथरा हो। भोजन पता चला कि भोजन बन गया, सब कुछ हो गया, किचन में बहुत अच्छा से साफ़ सुथरे ढंग से उसको बना दिया गया, और जो परोसने वाला आदमी वो गंदे वस्त्र पहना है, नहाया धुला नहीं है और जिस तरह से परोस रहा है, जैसे शादी ब्याह में जो परोसने वाले होते हैं, अगर ठीक ठाक से वो साफ़ सुथरे नहीं दिखते हैं तो भोजन करने में की भी इच्छा नहीं होती है। तो ये हो गया हमारा भोजन की बात। अब हम लोग वस्त्र पे आते हैं। वस्त्र का भी हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है। मानव जीवन में भोजन के बाद यदि किसी वस्तु का महत्व है तो वो है वस्त्र का। वस्त्र जहाँ हमारे शरीर को धूप शीत से रक्षा करता है, वहीं मानव सभ्यता की दृष्टि से भी आवश्यक है। वस्त्र विहीन या नंगे रहना मानव में असभ्यता एवं पागलपन माना जाता है। वस्त्रों में मानव शरीर के सौंदर्य में वृद्धि होती है। पहले के ज़माने में लोग छाल, पत्ता, इन्हीं सब चीज़ों को धारण करते थे, लेकिन धीरे धीरे हमारे जब मानव का विकास हुआ तो बहुत सारी चीज़ें हमारे समाज में विकसित हुई। तो रुई से धागा बना, धागा से वस्त्र बना, वस्त्र से फिर उसको कटिंग करके विभिन्न मशीनों द्वारा रेडीमेड वस्त्र बनाए जा रहे हैं। तो ये मैं थोड़ा सा भी शॉर्ट में बताऊंगी, दूसरे वीडियो में बहुत थोड़ा सा डिटेल में उसके विषय में चर्चा की जाएगी। तो शरीर को वस्त्र जो है हमारे शरीर को आवरण प्रदान करता है, शरीर को गर्म रखने के लिए हम वस्त्र पहनते हैं, और निजी श्रृंगार के लिए, जैसे हम विभिन्न प्रकार के डिज़ाइन वाले वस्त्र पहनते हैं तो खूबसूरत दिखने के लिए भी वस्त्र पहनते हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा में, सामाजिक प्रतिष्ठा की वृद्धि के लिए जब समाज में कोई आयोजन होता है उसमें भी हम विभिन्न प्रकार के तरह तरह के वस्त्र पहनते हैं अपने सामाजिक परिवेश के हिसाब से।
कार्य जब ठंडा का गर्मी के हिसाब से भी हम लोग वस्त्र पहनते हैं, इससे हम खूबसूरत दिखते हैं वस्त्र से, हमारा शरीर ढका रहता है। तो आज इसको यही, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है तो आज यहाँ हम इसको विराम करते हैं और दूसरे वीडियो में वस्त्र के विषय में हम पूर्ण रूप से चर्चा करेंगे। Thank you बच्चों।